मोजैंग ने फाइनली Minecraft 1.21 update के नेम को अनाउंस कर दिया है, जो ट्रिकी ट्रायल्स अपडेट होने वाला है। साथ ही कुछ नए फीचर्स भी रिवील कर रहे हैं जो इसके सात जून में आ सकते हैं। सो, आज मैं सभी नए mobs, weapons, locations and features को एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ताकि आपका कोई और वीडियो देखने की जरूरत ही ना पड़े। बट हाँ भाई, याद रखना कि it is different from 1.20.5 update, जिसमें armadillo and wolf armours add हुए हैं। उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, इसलिए आज मैं उस पर बात नहीं करूंगा। सो शुरू करने से पहले लाइक कर दो एंड टारगेट आज टेन थाउजेंड लाइक्स का। सबसे पहला और सबसे ज्यादा चैलेंजिंग मॉब जो इस अपडेट में ऐड होने वाला है वो है Breeze. ये एक ब्रांड न्यू Hostile Mob है जो हमें Trial Chambers में देखने को मिलेगा। अभी Trial Chambers क्या है उसके बारे में हम आगे वाली वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल अभी के लिए हम बात करते हैं इस मॉब की। तो ये ब्लेज जैसा दिखने वाला एक विंड कंट्रोलिंग मॉब है जो कॉन्स्टेंटली आप पर अटैक करते टाइम एक जगह से दूसरी जगह मूव एंड जंप करता रहेगा। इसकी अटैक स्किल्स काफी ज्यादा मस्त है एंड इसको एक ना स्पेशल टाइप का अटैक भी आता है जिसे हम गेम में विंड चार्ज कहते हैं। इस अटैक को ना गेम में एज एन आइटम भी ऐड किया गया है जिसे आप दूसरे मॉब पर यूज कर सकते हो। Breeze का ये यूनिक एंड रेंज अटैक किसी भी प्लेयर या फिर चीज से टकराने पर एक्सप्लोड हो जाता है। क्योंकि एक्सप्लोजन नॉर्मल वाले एक्सप्लोजन से डिफरेंट है तो उसको डिफरेंशिएट करने के लिए ना एक न्यू पार्टिकल इफेक्ट भी ऐड किया गया है। साथ ही इस मॉब को मारने पर ये Breeze रॉड्स भी ड्रॉप करते हैं जो काफी सारे क्राफ्टिंग रेसिपीज में यूज होंगे। अब वैसे तो ये नया मॉब Breeze अकेले में इतना ज्यादा डैमेज नहीं करता, लेकिन ये हमारी मूवमेंट को ना काफी हद तक रोक सकता है एंड हमें ट्रैप्स में फंसाकर ज्यादा डैमेज दे सकता है एंड यही चीज इन्हें चैलेंजिंग बना देती है। वेल, इस नए अपडेट में Breeze के अलावा एक और Hostile Mob ऐड होगा जो है Bogged. ये गेम में ऐड होने वाला एक ग्रीन स्केलेटन वेरिएंट है जो आप पर पॉइजनस एरोज शूट करेगा। ये swamps and mangrove swamp biome में regular skeleton and other hostile mobs के साथ नॉर्मली स्पॉन हुआ करेगा। इन बायोम्स के अलावा ये Trial Chambers में भी स्पॉन हुआ करेगा। Trial Chambers में जो Trial Spawners होंगे ना वो सिंगल प्लेयर मोड में टोटल सिक्स Bogged एक बार में स्पॉन करेंगे। तो इसलिए भाई अगर Trial Chambers को एक्सप्लोर करने जाओ तो अपने साथ मिल्क जरूर लेकर जाना। वेल, इन स्केलेटन्स को मारने पर ना आपको usual skeleton drops like bones, poisonous arrow and वो वगैरह भी मिलेगा। इसके अलावा अगर आप इस पर शेयर्स यूज करते हो तो आपको मशरूम्स भी मिल जाएंगे। फिर बात करते हैं इस अपडेट के one of the most exciting addition crafter की, जिसकी हेल्प से हम माइनक्राफ्ट में ऑफिशियल Automated Crafting कर पाएंगे। Crafter एक नया टूल है जिसकी हेल्प से प्लेयर्स एक स्पेसिफिक रेसिपी को पूरा सेटअप बनाकर ऑटोमेटिकली क्राफ्ट कर सकते हैं। इसमें एक new easy to use interface होगा जिससे प्लेयर्स अपने क्राफ्टिंग ग्रिड को कस्टमाइज करके उसमें अपनी रेसिपी के अकॉर्डिंग इंग्रेडिएंट्स डाल सकते हैं ताकि वो कोई स्पेसिफिक टूल या फिर ब्लॉक क्राफ्ट कर सके। रेडस्टोन एक्सपर्ट्स क्राफ्टर्स को अपने क्रिएशंस में यूज करके ट्रू Automated Crafting कर सकते हैं। साथ ही अब दूसरे रेडस्टोन टूल्स जैसे कि हॉपर्स, डिस्पेंसर्स और ट्रैप्ड चेस्ट और भी काम आएंगे और ये सब कुछ प्लेयर्स को ऑटोमेटिक मास प्रोड्यूस करने में हेल्प करेंगे। एक बार बस सेटअप करने की देरी है इन सब चीज को, फिर तो एकदम टेंशन फ्री रहना है भाई आपको गेम में, because लगभग सारी चीजें ऑटोमेटिकली क्राफ्ट हो जाएंगी। फिर बात करते हैं Trial Chambers की, जो इस अपडेट में ऐड होने वाला एक New Structure है। गेम में डीप स्लेट केव्स एक्सप्लोर करते टाइम ये स्ट्रक्चर आपको इजिली देखने को मिल जाएगा। ये बेसिकली ना अंडरग्राउंड डंजन्स हैं जिससे कॉपर एंड ब्लॉक वेरिएंट्स का यूज करके बनाया गया है एंड ये सारे ब्लॉक्स भी इस अपडेट में ऐड होंगे। इन चेंबर्स में हमें Copper Bulb नाम का एक न्यू लाइट सोर्स ब्लॉक भी देखने को मिलेगा जो इसी अपडेट में ऐड होगा। इसके बारे में जस्ट अभी थोड़ी ही देर में बताता हूं मैं आपको। अभी फिलहाल इस नए स्ट्रक्चर की बात करते हैं।
ये trial chambers dark and mysterious structures है जिन्हें प्लेयर्स को यूनिक वे में चैलेंज करने के लिए बिल्ड किया गया है। इन चेंबर्स में ना हमें ट्रैप्स, पजल और मेज जैसे एरियाज एक्सप्लोर करने को मिलेंगे and different different combat trials के थ्रू वहां आने वाले अलग चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ेगा एंड इन एक्सचेंज हमें यहाँ काफी ज्यादा वैल्यूएबल रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। इवन यही वो जगह है जहां हमें Breeze मॉब देखने को भी मिलेगा। उनको एक्सप्लोर करने में यार बहुत मजा आने वाला है। तो अगर आपको अब से गेम में बैड ओमेन इफेक्ट चाहिए तो उसके लिए आपको एक ड्रिंक पीनी पड़ेगी, because ये इफेक्ट अब हमें ऑटोमेटिकली नहीं मिला करेगा। Ominous Bottle इस अपडेट में ऐड होने वाली एक न्यू आइटम है जिसे कंज्यूम करने पर ना आपको बैड ओमेन इफेक्ट मिलेगा एंड इस इफेक्ट की ड्यूरेशन आपके ड्रिंकिंग बॉटल पर डिपेंड करेगी कि आपने कौन से लेवल की Ominous Bottle ड्रिंक करी है। इस आइटम को ऑब्टेन करने के लिए ना आपको प्लेजर्स मारने पड़ेंगे, कैप्टन रेड्स करनी पड़ेंगी या फिर स्टैंडर्ड और ओमिनस वॉल्ट्स को लूटना पड़ेगा। एंड अगर आप सोच रहे हो कि भाई ये ड्रिंक एक पोशन जैसी है, then नहीं भाई ऐसा नहीं है, because ये एक अलग टाइप की यूनिक ड्रिंक है। लाइक गेम में जो पोशंस हैं उनके तो हमको स्प्लैश वेरिएंट्स देखने को मिल जाते हैं, इसके आपको स्प्लैश वेरिएंट्स देखने को नहीं मिलेंगे। साथ ही इस पे आप 64 तक स्टैकअप भी कर सकते हो। फिर बात करते हैं Trial Chambers में मिलने वाले Trial Spawners की, जो गेम में ऐड होने वाले एक स्पेशल टाइप के स्पॉनर है। ये number of in game players के अकॉर्डिंग मॉब स्पॉन करेगा। लाइक नॉर्मल स्पॉनर तो एक एक दो दो करके मॉब स्पॉन करता है, बट ये वाला स्पॉनर ना एक साथ कुछ specific number of mob spawn करेगा। फॉर एन एग्जाम्पल अगर इसके पास कोई से एक सिंगल प्लेयर है then पांच छह मॉब स्पॉन करेगा एंड अगर आप दो तीन दोस्तों के साथ जा रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग अट्ठारह बीस मॉब स्पॉन करेगा, because ये Trial Spawners पास के प्लेयर्स को डिटेक्ट कर लेते हैं। मतलब भाई सही में Trial Chambers ना काफी खतरनाक एंड चैलेंजिंग होने वाले हैं एंड जो भी मॉब्स ये स्पॉनर स्पॉन करेगा ना उनको मारने पर आपको कुछ रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। ये ट्रायल स्पॉनर तीन डिफरेंट कैटेगरीज में मॉब स्पॉन करता है। हर एक कैटेगरी से सिर्फ एक ही मॉब स्पॉन होता है। अब कौन सा मॉब स्पॉन होगा ये चीज उस स्पॉन के आसपास वाले ब्लॉक पर डिपेंड करती है। इसकी पूरी कॉम्बिनेशन लिस्ट ना आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी एंड अगर आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके इसको देख सकते हो। फिर आता है Ominous Trial Spawner, जिससे हम ना नॉर्मल Trial Spawner का डिफिकल्ट वर्जन भी कह सकते हैं। ये सिर्फ मॉब्स को नेचुरली नहीं बल्कि आपके फेस के एकदम पास में स्पॉन करेगा। हाँ भाई एकदम पास में। अरे वो ज़ॉम्बी है, कोई लड़की नहीं जो तुम फीलिंग ले रहे हो। अगर आप बैड ओमेन इफेक्ट के साथ किसी Trial Spawner के पास जाओगे तो वो ऑटोमेटिकली Ominous Trial Spawner में कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें मॉब्स, इक्विपमेंट्स एंड पोशंस के साथ स्पॉन होते हैं एंड ये हमको भी डिफरेंट डिफरेंट पोशन इफेक्ट्स देता रहता है, जिस वजह से नॉर्मल वाले स्पॉनर से तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। फिर इस अपडेट में ना Trial Key नाम से भी एक ब्रांड न्यू आइटम ऐड होगी, जिसे हम सिर्फ ट्रायल चेंबर में जाकर ले सकते हैं। ये आपको Trial Chambers की एंट्रेंस टेस्ट, कॉरिडोर में रखे डेकोरेटेड पॉट्स या फिर Trial Spawner के चैलेंजेस पूरे करने पर मिल जाएगी एंड इसके मिलने का ज्यादातर चांसेस तो Trial Spawner से ही रहते हैं। जब आप उस पर स्पॉन किए गए मॉब्स को मारकर सारे चैलेंजेस पूरे कर लेते हो ना, उसके बाद वो एक की ड्रॉप कर देता है जिसका यूज करके आप ट्रायल चेंबर में प्रेजेंट वॉल्ट ब्लॉक को ओपन कर सकते हो। फिर Trial Key का ही एक ओमिनस वेरिएंट भी है जिसे गेम में Ominous Trial Key के नाम से इंट्रोड्यूस किया गया है। ये की आपको Ominous Trial Spawner के सारे मॉब्स मारने के बाद ही मिलेगी एंड इस चीज की कोई भी श्योरिटी नहीं है कि पक्का मिलेगी भी या नहीं, because स्केरी की के मिलने के चांसेस सिर्फ थर्टी परसेंट होते हैं। तो अभी जो मैंने आपको दो कीज के बारे में बताया था उनसे आप गेम में ऐड होने वाले वॉल्ट नाम के स्पेशल कंटेनर ब्लॉक को ओपन कर पाओगे। दिखने में ये ब्लॉक थोड़ा बहुत Trial Spawner जैसा ही है, जिसके आगे क्लोज माउथ वाला एक स्पूकी फेस बना हुआ है एंड जैसे ही आप इस वॉल्ट के पास जाओगे इसका माउथ ओपन हो जाएगा एंड ऑरेंज पार्टिकल्स निकलने लगेंगे इसमें से।
आप इधर अपनी Trial Key का यूज करके ना यहाँ से आर्मर्स, टूल्स, डायमंड्स जैसे रिवॉर्ड्स ऑब्टेन कर सकते हो। गेम में वॉल्ट के भी दो वेरिएंट्स हैं, एक तो नॉर्मल वाला एंड एक ओमनियस वेरिएंट। इन दोनों में बस फर्क की यूसेज एंड रिवॉर्ड्स का है। जस्ट लाइक नॉर्मल वॉल्ट, ये वॉल्ट ओमनियस Trial Key से ओपन होता है एंड इसमें रिवॉर्ड्स भी थोड़े बढ़िया मिलते हैं। मेस Minecraft 1.21 में ऐड होने वाला बहुत ही स्ट्रॉन्ग मिली वेपन है, जिसे आप रॉड एंड हैवी कोर्स का यूज करके क्राफ्ट कर सकते हो। इस वेपन के बेस स्टैट्स तो डायमंड स्वॉर्ड जितने ही हैं, बट स्टिल ये गेम में ऐड होने वाला एक बहुत ही OP Weapon है। अब ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ because जितनी हाइट से आप गिरकर इस वेपन का यूज करोगे ना, ये सामने वाले एंटिटी को उतना ही डैमेज देगा। हर एक ब्लॉक की हाइट से ना इसका डैमेज 1.5 हार्ट जितना इंक्रीज हो जाता है एंड यही चीज इस गेम का बहुत ही OP Weapon बनाती है। इतना ही नहीं, आप इस वेपन को एन्चेंट करके और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, जिससे ये गेम के one of the most strongest mob warden को भी वन शॉट में किल कर सकता है भाई। अब इससे आपको इस वेपन की ताकत का अंदाजा लग ही गया होगा। बट अब इतना ज्यादा OP Weapon है तो इसको यूज करते टाइम खतरा भी है, क्योंकि अगर आप गिरते टाइम अपने टारगेट को हिट करते हो तब तो ठीक है, कोई भी फॉल डैमेज नहीं होगा। बट अगर आप अपने टारगेट को हिट नहीं कर पाते तो भाई आपको पूरा फॉल डैमेज होने वाला है, इसलिए थोड़ा सा संभल कर ही यूज करना। इन सभी न्यू एडिशंस के अलावा गेम में फ्लो एंड बोल्ट नाम से दो New Armor Trims, दो नए बैनर्स एंड तीन नए पॉटरी शार्ड्स भी ऐड हुए हैं, जो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। अब इन्हें ऑब्टेन कैसे करना है उसके बारे में अभी तक कुछ भी कंफर्म्ड नहीं बताया गया। तो यार सारी वीडियो एडिट होने के बाद ना मैं बस डालने वाला था, इतने में मेरे को पता चलता है कि माइनक्राफ्ट का Latest Snapshot आ गया है, तो सोचा क्यों ना इसको भी वीडियो में इंक्लूड कर ही लेता हूँ। सो इस Latest Snapshot में ना कुछ नए अपडेट्स एंड चेंजेस आए हैं। गेम में 20 new paintings, 9 new music tracks and 3 नए म्यूजिक डिस्क भी ऐड हुए हैं। ये जो नए म्यूजिक ट्रैक्स आया ना भाई, ये अलग अलग बायोम्स में जाने पर प्ले हुआ करेंगे, like Badlands Cherry Grove, Flower Forest and Lush Caves में फेदर फॉल ट्रैक प्ले होगी and deep dark plus deep stone caves में डीपर ट्रैक प्ले होगी। इसके अलावा और भी काफी सारे ट्रैक्स हैं जिनकी लिस्ट आपको स्क्रीन पर दिख ही रही होगी, आप चाहो तो पॉज करके रीड कर सकते हो। साथ ही इस नए स्नैपशॉट में ना Trial Chambers में एम्प्टी चेस्ट ऐड किए गए हैं, न्यू एंट्रेंस वेरिएशंस डाले गए हैं एंड मॉब स्पॉनर की कैटेगरी में भी चेंजेस किए गए हैं। इसके अलावा जो गेम में copper doors and trap doors थे उनकी रेसिपी में भी कुछ चेंजेस किए गए हैं। इस स्नैपशॉट में डेटा ड्रिवन एन्चैंटमेंट्स भी इंट्रोड्यूस की गई हैं, जिससे प्लेयर्स अपने खुद के एन्चैंटमेंट्स कोड कर पाएंगे। सो यही थे वो सारे फीचर्स जो कि 1.21 में ऐड होने वाले हैं। अब अगर आप सोच रहे हो कि भाई आर्माडिलो न्यू वर्ल्ड वेरिएंट वगैरह मैंने इस वीडियो में क्यों ऐड नहीं किए, तो मैं आपको बता देता हूँ कि भाई 1.20.5 update के साथ ना ऑलरेडी वो रिलीज हो चुके हैं। सो आपको लेफ्ट साइड में देखने को मिल जाएंगे। एंड पैल वर्ल्ड की 10 बेस्ट Locations जानने के लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलूंगा मैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।